नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Reading Lovers पर। दोस्तों आज की जो वीडियो इसमें हम करने वाले हैं हरियाणा में मध्यकालीन हरियाणा से संबंधित जो है 130 प्लस महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को जो आपके आगे आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हैंगे। और यहाँ पर जो ये क्वेश्चन जो हम करने वाले हैं HSSC के पहले जो एग्ज़ाम हुए हैं उनमें जो है क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और एक बार जो क्वेश्चन एग्जाम में आ जाते हैं उसकी दोबारा भी आने की संभावना रहती है, क्योंकि वही क्वेश्चन घूम फिर कर जो है दोबारा किसी न किसी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। जैसे कि आपको पता है कि हरियाणा में cet exam ज़्यादा जल्दी होने वाला है और उसमें haryana gk जो है वहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। तो एग्जाम की दृष्टि से यहाँ पर सभी क्वेश्चन ये महत्वपूर्ण हैं। और अगर आपने हमारी पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो इसे आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर हमारे चैनल की जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर जाकर आप अभी तक के जितने भी वीडियो हैं सभी को आप देख सकते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और साथ में घंटे वाला आइकन है इसे दबाकर आप ऑल पे क्लिक जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपको हमारे आने वाले जो वीडियो उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। वीडियो कुछ लंबी हो सकती है लेकिन सभी क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण रहेंगे। तो हमारा जो यहाँ पर पहला क्वेश्चन रहेगा, बारहवीं शताब्दी में किस चौहान शासक ने हरियाणा प्रदेश पर आक्रमण कर तोमरों को पराजित किया था? तो तोमर जो है इनको यहाँ पर पराजित किया गया था विग्रहराज चतुर्थ, द्वितीय, अर्णोराज या पृथ्वीराज चौहान के द्वारा। और यहाँ पर रहेगा हमारा ऑप्शन सी ए, अर्णोराज जो था इन्होंने तोमरों को पराजित किया था। नेक्स्ट रहेगा, दिल्ली संग्रहालय हरियाणा के अनुसार धरती पर स्वर्ग की तिथि ये इनमें से कौन सी बताई गई है? दिल्ली संग्रहालय हरियाणा के अनुसार 1126, 28, 1500 या 1570। और इनके अनुसार जो यहाँ पर डेट जो है ये 1328 ईस्वी बताई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हिसार नगर की स्थापना की गई थी। तो हिसार की जो स्थापना ये हुई थी, और पहले जो पटवारी का एग्जाम था उसमें भी क्वेश्चन ये आ चुका है। तो हिसार नगर की स्थापना शेरशाह सूरी, अकबर, मोहम्मद तुगलक या फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। तो हिसार नगर जो इसकी स्थापना हुई थी की गई थी फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। स्टील सिटी जो है ये कहा जाता है, तो ये भी आपने याद रखना है। और जो कृषि एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो है ये भी हिसार में है। अगला क्वेश्चन है, गुलाम वंश के शासक बलबन ने हरियाणा के शक्तिशाली मेवों की शक्ति को नष्ट करने का प्रयास ये कब किया था? 1260 में, पैंसठ, छियासठ या फिर सतासठ में। तो नष्ट करने का जो प्रयास जो है किया गया था 1265 ईस्वी में।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा, तरावड़ी का जो प्रथम युद्ध था इनमें कौन पराजित हुआ था? तरोड़ी या फिर जो तराइन आप कह सकते हैं। पृथ्वीराज प्रथम, द्वितीय, तृतीय या मोहम्मद गोरी। तो पहला जो युद्ध था इसमें मोहम्मद गोरी की पराजय हुई थी, उसके बाद जब मोहम्मद गोरी ये जीता था। नेक्स्ट है गोहाना क्षेत्र में किस शासक के विरुद्ध विद्रोह हुआ था? बलबन, फिरोज शाह तुगलक, बाबर या अलाउद्दीन खिलजी। तो गोहाना क्षेत्र में, और ये है ऑप्शन बी हमारा, यहाँ पे फिरोज शाह जो तुगलक है इनके विरुद्ध। अगला क्वेश्चन है किसके शासनकाल में हरियाणा के कैथल में भयानक विद्रोह हुआ था? तो कैथल विद्रोह के नाम से भी आप जानते होंगे। बाबर, अकबर, शाहजहां या औरंगजेब। तो ये हुआ था बाबर के शासनकाल में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा, नारनौल में सतनामियों ने किसके शासनकाल में विद्रोह किया था? तो नारनौल में सतनामियों ने शाहजहां, बाबर, औरंगजेब या फिर जहांगीर। तो ये थे option C Aurangzeb. Next question है किस क्षेत्र में जाटवा नामक राजपूत के नेतृत्व में सितंबर ग्यारह सौ बानवे के समय गौरी की सेना के साथ भयंकर युद्ध हुआ? पहला युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में था, दूसरा ये बानवे में हुआ था। तो गौरी की सेना के साथ भयंकर युद्ध हुआ रोहतक, सिरसा में या हांसी में, और ये था हांसी, तो हांसी में जो है ये हुआ था। नेक्स्ट है मेवात के किस प्रशासक ने गौरी की सेना को चुनौती दी थी? तो मेवात के शासक थे, किस प्रशासक ने गौरी की सेना को चुनौती दी थी? तेजपाल, हेमराज, इब्राहिम या इनमें से कोई सभी नहीं। तो यहाँ पर रहेगा ये ऑप्शन बी हेमराज। नेक्स्ट है किस तिथि को हेमू दिल्ली का हिंदू सम्राट बना था? हेमू या हेमचंद्र भी आप कह सकते हैं। तो दिल्ली का हिंदू सम्राट बना था ये, डेट आपने बतानी है यहाँ पर, दो सितंबर, सात, बारह या इक्कीस अक्टूबर। तो ये बने थे सात अक्टूबर पंद्रह सौ छप्पन को। नेक्स्ट है गुलाम वंश के सुल्तान। तो ये गुलाम वंश के थे सुल्तान बलबन। इन्होंने हरियाणा के शक्तिशाली मेवा की शक्ति को नष्ट करने का प्रयास कब किया था? और यह भी क्वेश्चन जो है पीजीटी पॉलिटिकल साइंस के एग्जाम में आ चुका है, बारह सौ साठ, पैंसठ, छियासठ, सतासठ। और यहाँ पर जो सेंसर है रहेगा ऑप्शन बी बारह सौ पैंसठ में।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा, हेमू के द्वारा दिल्ली पर अधिकार करने की सूचना पाकर अकबर ने मुगल सेनापतियों को कहाँ इकट्ठा होने का आदेश दिया था? तो इकट्ठा होने का आदेश दिया गया था हिसार, रेवाड़ी, अंबाला या थानेसर में। और ये इकट्ठा हुए थे थानेसर, जो वर्तमान जो है कुरुक्षेत्र में है। पहले जैसे स्थानेश्वर के नाम से जाना जाता था, जहाँ के राजा थे राजा हर्षवर्धन और दरबारी कवि थे महर्षि भाणभट्ट। अगला क्वेश्चन है, अकबर ने हरियाणा को कहाँ मिलाया? दिल्ली, आगरा, अधिकांश भाग दिल्ली या कुछ भाग आगरा में, हरियाणा को अलग ही रहने दिया था। तो यहाँ पर रहेगा हमारा ये ऑप्शन सी, अधिकांश भाग दिल्ली और कुछ भाग आगरा में। नेक्स्ट रहेगा, किस इलाके में पंद्रह सौ ईस्वी में वीरभान ने सतनामी पंथ की स्थापना की थी? तो पंद्रह सौ ईस्वी में वीरभान ने सतनामी पंथ की स्थापना की थी, नारनौल, मेवात, बादशाहपुर या रेवाड़ी। और यहाँ पर रहेगा ऑप्शन ए, नारनौल। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, सोलह सौ अस्सी ईस्वी में राजा राम और उसके भतीजे चूड़ामन के नेतृत्व में जाट विद्रोह का केंद्र था। तो जाट विद्रोह का केंद्र इनमें कौन सा था? सिनसिनी का सौंधी, मेवात, पलवल या फिर ये दिल्ली व आगरा। और यहाँ पर रहेगा ऑप्शन ए, सिनसिनी व सौंधी। नेक्स्ट जो हमारे यहाँ पर क्वेश्चन रहेगा, निम्नलिखित में से हरियाणा के किस नगर पर तैमूर ने आक्रमण किया था? तो इनमें से हरियाणा के ये नगर कौन सा है जहां पर तैमूर ने आक्रमण किया था? सिरसा, फतेहाबाद, हिसार या इन सभी पर। और ये आक्रमण जो इन सभी पर हुआ था, सिरसा, हिसार और फतेहाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, हरियाणा में कर एकत्र करने वाले साहिबे दीवान को किस कवि ने, लेखक ने जो ये मुसाबी कहा है? तो कौन सा लेखक है यहाँ पर ये? तुलसीदास, सूरदास, अमीर खुसरो या फिर मीर। और ये है सूरदास, ऑप्शन रहेगा बी। नेक्स्ट जो हमारे यहाँ पर क्वेश्चन है, जब रजिया बेगम का सेनापति कुतुबुद्दीन हसन गौर रणथंभौर आक्रमण के लिए जा रहा था तो किसने गोरिल्ला पद्धति से परेशान कर उसे वापस लौटा दिया था? तो गोरिल्ला युद्ध आपने सुना होगा, तो गोरिल्ला पद्धति से परेशान कर उसे वापस लौटा दिया था। मेवाती, जाट, राजपूत या ये सभी। और यहाँ पर हमारा जो आंसर है ये रहेगा ऑप्शन ए, मेवाती। अगला क्वेश्चन है, 1525 में बाबर द्वारा राजस्थान में प्रवेश करने पर सबसे पहले किसने रोकने का प्रयास किया था? हमीद खां, हसन खां, दौलत खां या आलम खां ने? और ये प्रयास किया गया था हमीद खां के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, अकबर के समय रेवाड़ी के शासक इनमें से कौन थे?
राव तुलाराम, राव कर्ण सिंह, फूल सिंह या हेमचंद्र। और ये थे हेमचंद्र, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है जो हमारे यहाँ पर क्वेश्चन है, आंग्ल मराठा युद्ध 1803, इसमें कंपनी की सहायता के प्रतिफल के रूप में कंपनी ने सरधना की बेगम समरू को कौन सा क्षेत्र दिया था? कुंजपुर व जींद के कुछ गांव, थानेसर व लाडवा के, करनाल गुरुग्राम के, शामगढ़ व अग्रोहा के। तो यहाँ पर जो रहेगा ये है ऑप्शन सी, करनाल और ये जो गुरुग्राम जो है जिसे पहले गुड़गांव कहा जाता था, इसके कुछ गांव। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा तुगलक शासक फिरोज तुगलक ने हरियाणा प्रदेश के हिसार जिले में कौन सा नगर बसाया था? या फिर आप कह सकते हैं कि फिरोज शाह तुगलक ने हरियाणा प्रदेश के हिसार जिले में नगर बसाया था, तो वो कौन सा है? रेवाड़ी, हांसी, सिवानी या फिर फतेहाबाद। तो इसका नाम है फतेहाबाद। नेक्स्ट है हुमायूं ने अपने भाई को कहाँ की सरकार सौंपी थी? हिसार, सरहिंद, काबुल व कंधार या मेवात की। तो यह थी मेवात नूह की। नेक्स्ट है गोहाना में किले का निर्माण ये किस राजा के द्वारा हुआ था? अकबर, हेमचंद्र, हर्षवर्धन या पृथ्वीराज चौहान के द्वारा। तो गोहाना में किले का निर्माण और यह था पृथ्वीराज चौहान के द्वारा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारे यहाँ पर क्वेश्चन आएगा, चीनी यात्री हेनसांग किस सम्राट के समय हरियाणा क्षेत्र में आए थे? तो चीनी यात्री ये हेनसांग आए थे हर्षवर्धन, राज्यवर्धन, प्रभाकर वर्धन या माधवगुप्त के समय में। तो ये आए थे राजा हर्षवर्धन जो है इनके समय में। नेक्स्ट है टोपरा अंबाला का अशोक स्तंभ ये किस शासक के द्वारा दिल्ली लाया गया था? पहले भी एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। तो टोपरा अंबाला का अशोक स्तंभ ये किस शासक के द्वारा लाया गया था? मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज शाह तुगलक या सिकंदर लोदी के द्वारा। और ये जो यहाँ पर माना गया है यहाँ रेखा ऑप्शन सी फिरोज शाह तुगलक इनके द्वारा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा अभिलेख बारहखड़ी की लिखाई का प्राचीनतम प्रमाण है? तो अभिलेख बारहखड़ी की लिखाई का प्राचीनतम प्रमाण है। धुन से प्राप्त, सिरसा से, हांसी से या इनमें से कोई सा भी नहीं। और ये माना गया है यहाँ पर धुन से प्राप्त अभिलेख।
अगला क्वेश्चन आएगा, निम्न में से किस स्थान से प्राप्त पृथ्वीराज द्वितीय का अभिलेख सामरिक महत्व को दिखाता है? तो पृथ्वीराज द्वितीय का अभिलेख है, ये सामरिक महत्व को दिखाता है, तो ये स्थान बताना है। हांसी, सिरसा, लांडनो या बिजोलिया। और ये जो यहाँ पर स्थान है ये रहेगा option A, Hansi. Next question रहेगा, पेहवा से प्राप्त किसके अभिलेख से ज्ञात होता है कि पेहवा घोड़ों के व्यापार के लिए प्रसिद्ध था? या आप कह सकते हैं कि घोड़ों के व्यापार के लिए जाना जाता था पेहवा। पृथ्वीराज द्वितीय, भोजदेव, विग्रहराज या सम्राट अशोक। तो ये जो अभिलेख जो है ये माने गए हैं यहाँ पर भोजदेव के। ये एग्जाम में भी क्वेश्चन पहले आ जाता है कि घोड़ों के व्यापार के लिए कौन सी जगह प्रसिद्ध थी, तो ये है पेहवा। नेक्स्ट है, निम्न में से किस अभिलेख में हरियाणा का उल्लेख करते हुए इसकी राजधानी दिल्ली बताई गई है? हरियाणा का उल्लेख करते हुए राजधानी दिल्ली, लांडनो, बिजौलिया, पेहवा या सिरसा अभिलेख। और ये बताया गया है लांडनो अभिलेख में, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, किस अभिलेख में चौहान राजाओं के द्वारा हरियाणा के नगरों को विभाजित करने के संबंध में उल्लेख मिलता है? तो ये, ये अभिलेख कौन सा है? पेहवा का, बिजौलिया, लाओस या सिरसा का। तो इसके संबंध में जो जानकारी है ये बिजौलिया अभिलेख में है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट जो हमारे यहाँ पर क्वेश्चन हैगा, औरंगजेब के शासनकाल के दौरान सोलह सौ उनहत्तर में धार्मिक नीति के विरोध में इनमें से कौन सा विद्रोह हुआ था? सोलह सौ उनहत्तर में बुंदेला, जाट, सतनामी या सिख विद्रोह। और यह था जाट विद्रोह, तो ये जाट विद्रोह हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि महमूद गजनवी ने थानेसर पर आक्रमण किया था, तो ये कब किया था? एक हज़ार तेरह, चौदह, सोलह या सत्रह में। और ये किया गया था एक हज़ार चौदह ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हरियाणा के किस स्थान पर बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच युद्ध हुआ था? तो ये पहला युद्ध है पानीपत, कुरुक्षेत्र, तावड़ू या जींद का। और ये था पानीपत का पहला युद्ध जो है पानीपत का 1526 में हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, और लगभग सभी में जो है बाबर ही जीता है। तो पानीपत का प्रथम युद्ध ये 26 में हुआ था, दूसरा छप्पन में और तीसरा सत्रह सौ इकसठ में। अगला क्वेश्चन है किस सदी के आरंभ में कन्नौज पर शक्तिहीन अयुध शासकों का शासन था? तो किस सदी के आरंभ में? छठी, सातवीं, आठवीं या नौवीं सदी में। और ये माना गया है आठवीं सदी में।
नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है सुमेल करने का। यहाँ पर सूची एक जो है इसको दो के साथ आपने मिलान करना है और सूची एक और दो में यहाँ पर जो आंसर है ये रहेगा आपका ऑप्शन डी, चार दो तीन और एक। तो चार दो तीन और एक। तो पृथ्वीराज द्वितीय के जो अभिलेख है इनका संबंध रहेगा रोहतक से, सॉरी ये इनका संबंध जो है ये हांसी से। उसके बाद कृष्णकालीन मूर्तियाँ, इनका संबंध रोहतक से, और कृष्णकालीन सोने और सोने चांदी के सिक्के मिताथल और विग्रह राज चतुर्थ के अभिलेख ये आपके टोपरा। नेक्स्ट जो यहाँ पर क्वेश्चन रहेगा दक्षिण पश्चिम हरियाणा में बधानकों के बारे में कहाँ से हमें जानकारी प्राप्त होती है? खालिमपुर, काव्य मीमांसा, विविध तीर्थ स्रोत या इन सभी से। तो बधानकों के बारे में जो हमें जानकारी जो मिलती है ये इन सभी से मिलती है, खलीमपुर से भी, काव्य मीमांसा और विविध तीर्थ स्रोत से। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा जॉर्ज थॉमस। तो ये जो जॉर्ज थॉमस है इन्होंने सत्रह सौ सत्तानवे में प्रदेश के किस स्थान को अपनी राजधानी बनाया था? जहाजगढ़, गोहाना, हांसी या रोहतक। तो जॉर्ज थॉमस ने, और यह बनाया गया था हांसी को। और दोस्तों अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, इस प्रकार की जो महत्वपूर्ण जो यहाँ पर ये क्वेश्चन जो है उनको प्राप्त करने के लिए। तो हमारा यहाँ पर क्वेश्चन रहेगा फिरोज शाह तुगलक, इन्होंने तेरह सौ चौवन में एक किला बनवाया था, ये कौन सा है? हिसार, कालका, महेंद्रगढ़ या रेवाड़ी में फिरोज शाह तुगलक ने, और ये है हिसार। नेक्स्ट है दारा शिकोह प्राय हरियाणा के किस स्थान पर रहता था? कैथल, पलवल, थानेसर या हांसी में। तो दारा शिकोह जो है इनका संबंध है पलवल से। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन रहेगा शाहजहां के धार्मिक गुरु शेख दिल्ली, शेख चिल्ली, यह शेख चिल्ली का निवास स्थल। तो इनका निवास स्थल जो है कहाँ पर है? थानेसर, पलवल, हांसी या मेवात में। शेख चिल्ली का मकबरा के नाम से आपने सुना होगा और आसान क्वेश्चन है तो ये थानेसर में है। अगला क्वेश्चन है दारा शिकोह के द्वारा थानेसर में संगमरमर का एक मकबरा किन की याद में बनाया गया था? शेख चिल्ली, औरंगजेब, बैरम खां या दार्दी बेग के याद में। और ये माना गया है शेख चिल्ली के।
ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है समस्त हरियाणा पर अंग्रेजों का अधिकार ये कब हुआ था? अठारह सौ नौ दस, बीस इक्कीस, चालीस इकतालीस या अठारह सौ सत्तावन अठावन में। तो अंग्रेजों का जो यहाँ पर समस्त हरियाणा पर जो अधिकार ये माना गया अठारह सौ नौ दस में। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, मराठों ने हरियाणा पर कब अधिकार किया था? सत्रह सौ चालीस इकतालीस, अट्ठानवे निन्यानवे, छप्पन सत्तावन या पच्चीस छब्बीस में। तो मराठों ने हरियाणा पर अधिकार किया था और ये किया गया था सत्रह सौ छप्पन सत्तावन में। नेक्स्ट है बंदा बहादुर ने हरियाणा में निम्न स्थान पर सैनिक मुख्यालय बनाया था, तो ये स्थान कौन सा है? सेरीखंडा, मिताथल, सीसवाल या इनमें से कोई सभी नहीं। और ये माना गया है आपका सेरीखंडा रोहतक। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्न हरियाणवी लड़के के सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में करनाल में दारा शिकोह का मुकाबला अपने पाँच हजार हाथियों के साथ किया था, तो ये इनमें से कौन था? हसन खां, नंदराम, गुजरमल या राव बालकिशन। तो ये मुकाबला जो यहाँ पर करने वाले माने गए हैं राव बालकिशन। नेक्स्ट, राव गुजरमल के अहीर राज्य की राजधानी। राव गुजरमल के अहीर राज्य की राजधानी इनमें कौन सी है? पलवल, गोकलगढ़, थानेसर या रेवाड़ी। और इनकी यहाँ पर मानी गई है ये गोकलगढ़ रेवाड़ी। नेक्स्ट हमारे यहाँ पर क्वेश्चन रहेगा, बादशाह आलमगीर ने हरियाणा का निम्न क्षेत्र मराठों को उपहार स्वरूप प्रदान किया था। तो बादशाह आलमगीर ने हरियाणा का कौन सा क्षेत्र है जो मराठों को उपहार के रूप में दिया था? कुरुक्षेत्र, अंबाला, पानीपत या करनाल। और ये जो क्षेत्र जो है ये रहेगा कुरुक्षेत्र। नेक्स्ट है हरियाणा में मराठा प्रशासन की जो प्रमुख इकाई है इनमें से कौन सी है? दिल्ली, पानीपत, हिसार, मेवात जिला, ये दोनों या इनमें से कोई सभी नहीं। और ये जो यहाँ पर मानी गई है ऑप्शन रहेगा हमारा सी, दिल्ली, पानीपत, हिसार व मेवात जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा हमारा, पानीपत के तीसरे युद्ध में मराठों से नाराज होकर युद्ध के मैदान से वापस लौटने वाले जाट नेता। तो मैदान से वापस लौटने वाले जाट नेता थे राजा राम, चूड़ामल और सूरजमल या फिर जवाहर सिंह, और ये थे सूरजमल। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, तराइन की जो दूसरी लड़ाई थी इसमें किसकी हार के बाद अग्रोहा का क्षेत्र मुस्लिम शासक के अधीन चला गया था? पृथ्वीराज प्रथम, द्वितीय, तृतीय या चतुर्थ। तो ये इनमें से हार हुई थी और ये मानी गई है पृथ्वीराज तृतीय की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जॉर्ज थॉमस ने हरियाणा में अपने नाम से जो सिक्के चलाए थे उन्हें क्या कहा जा क्या कहा जाता था? सिक्का साहिब, राजदार, जॉर्ज या ये सभी? तो उन्हें जो है इस समय कहा जाता था सिक्का ए साहिब, जो जॉर्ज थॉमस ने चलाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे यहाँ पर रहेगा, जॉर्ज थॉमस ने इनमें किस स्थान पर अपनी स्वतंत्र राजधानी स्थापित की थी? पलवल, कैथल, इन दोनों पर या हांसी में? और ये थी हांसी, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, फिरोज तुगलक ने निमन नगर के मंदिर में पूजा करने वालों को बंदी बनाकर उनकी हत्या करवा दी थी फिरोज तुगलक ने। तो ये नगर कौन सा था इसका मंदिर? हांसी, गोहाना, कैथल या करनाल? और ये था आपका गोहाना। नेक्स्ट है हमारा, बाबर ने हरियाणा क्षेत्र को निम्न सरकारों में विभाजित किया था। दिल्ली मेवात, दिल्ली हिसार, मेवात हिसार, दिल्ली मेवात। तो ये किया गया था ऑप्शन ए, दिल्ली मेवात हिसार व सरहिंद में। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, पानीपत की प्रथम लड़ाई के बाद मुगलों का निम्न क्षेत्र पर अधिकार हो गया था। तो पानीपत की जो पहले लड़ाई थी पंद्रह सौ छब्बीस में, दिल्ली आ, आ, दिल्ली हरियाणा आगरा या इन सभी पर। तो मुगलों का जो अधिकार जो था ये इन सभी पर हो गया था उस समय, दिल्ली आगरा और हरियाणा। अगला क्वेश्चन है, निम्न ने औरंगजेब के विरुद्ध विद्रोह किया था। तो औरंगजेब के विरुद्ध विद्रोह हाथी सिंह, सांवलिया, नंदराम या इन सभी ने। और यहाँ पर एक ऑप्शन डी है, हाथी सिंह, सांवलिया, मेव और नंदराम। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का पानीपत कितने ऐतिहासिक युद्ध का साक्षात गवाह रहा है? तो पानीपत जो अपनी तीन जो लड़ाइयाँ हैं उनके लिए जाना जाता है, पंद्रह सौ छब्बीस, छप्पन और इकसठ वाली। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा से प्राप्त अभिलेखों में सबसे अधिक जो महत्वपूर्ण है ये कौन सा है? धुन से प्राप्त, बिजोलिया, टोपरा या लाडनू से प्राप्त अभिलेख। और यह जो अभिलेख जो है यहाँ पर माने गए हैं टोपरा से प्राप्त अभिलेख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रजिया सुल्तान ये भारत की पहली महिला शासिका थी जिन्होंने छत्तीस से चालीस तक शासन किया था और तेरह नवंबर 1240 को उनकी हत्या कर दी गई थी, जहां पर उसका गुंबद है। वर्तमान में वो जो जिला है ये कौन सा है? सिरसा, जींद, हिसार या कैथल। और ये जो यहाँ पर स्थान है ये कैथल है, ऑप्शन डी।
अगला क्वेश्चन रहेगा, मेवात में तुर्क सेना के विरोध का नेतृत्व किया था हेमराज, जयपाल, तेजपाल या हेमराज ने। तो मेवात में तुर्क सेना के विरोध का नेतृत्व और ये किया गया था हेमराज के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, सल्तनत काल में हरियाणा में कर इकट्ठा करने वाली जो संस्था थी इसका यहाँ पर नाम क्या था? साहिब दीवान, कृष्णनाग, आहत मुद्रा या यही सभी। तो सल्तनत काल में हरियाणा में ये कर इकट्ठा करने वाली संस्था और इसका जो नाम है ये साहिब दीवान है। अगला क्वेश्चन रहेगा, हरियाणा के निम्न शहर के समीप रजिया सुल्तान तथा उसके पति अल्तुनिया की हत्या की गई थी। तो रजिया सुल्तान और उसके पति थे अल्तुनिया, जहाँ पर जो इनकी हत्या हुई थी करनाल, कैथल, मेवात या गुड़गांव में। और ये जो स्थान है ये कैथल में है। अगला क्वेश्चन रहेगा, बारह सौ सत्तावन ईस्वी में और बारह सौ साठ, बारह सौ सत्तावन से साठ ईस्वी में हांसी में बलबन पर, बलबन पर हमला करने वाले, तो बारह सौ सत्तावन से बारह सौ साठ ईस्वी में मेवाती, जाट, राजपूत या अहीर। और ये जो यहाँ पर हमला करने वाले जो हैं ये मेवाती थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलालुद्दीन खिलजी सुल्तान बनने से पहले किस हरियाणवी क्षेत्र के मुफ्ती रह चुका थे? तो जलालुद्दीन खिलजी कैथल, पानीपत, करनाल या भिवानी के, और ये है कैथल के। नेक्स्ट हमारे यहाँ पर क्वेश्चन है, बाबर ने हरियाणा में पहली बार कब प्रवेश किया था? 1518, 25, 10 या पंद्रह सौ सत्ताईस में। तो बाबर ने जो हरियाणा में पहली बार जो प्रवेश किया था तो ये किया गया था 1525 में। नेक्स्ट है, हरियाणा में बाबर को पहली चुनौती दी गई थी, तो ये किन के द्वारा दी गई थी? तो यहाँ पर जो ये पहली जो चुनौती है ये देने वाले थे हिसार के फौजदार हमीद खां। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पानीपत की जो प्रथम लड़ाई थी इसमें विजय प्राप्त करने के बाद बाबर ने पानीपत का हाकिम नियुक्त किया था, तो ये किन्हें नियुक्त किया गया था? मोहम्मद उगली, बैरम खां, हुमायूं तारदी खां को। तो ये जो यहाँ पर नियुक्त हुए थे इनका नाम था Mohammad Ughli, option A. Next हमारा क्वेश्चन जो है, मेवात में नूह, ये जो मेवात जो नूह है इसमें बाबर का विरोध करने वालों का नेतृत्व इनमें से किया किया गया था, तो ये नेतृत्व इनमें से कौन कर रहे थे? मोहन सिंह, मेहर सिंह, तेजपाल या हसन खां। और ये है option D, Hasan Khan. Next है, कैथल के मंडारों का मुगल सेना के खिलाफ होने वाला विद्रोह का नेतृत्व इनमें से कौन कर रहे थे?
तो ये जो नेतृत्व है यहाँ पर मोहन सिंह, हसन, करतारिया, इनमें से कोई से भी नहीं, और ये नेतृत्व कर रहे थे मोहन सिंह। नेक्स्ट आएगा शेरशाह सूरी का जन्म हरियाणा के निम्न परगने में हुआ था, करनाल, नारनौल, सिरसा या हिसार में। तो शेरशाह सूरी का जो जन्म है ये हरियाणा के नारनौल में हुआ था, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन आएगा, शेरशाह ने हरियाणा प्रदेश को निम्न सरकार में विभाजित किया था, तो किस में विभाजित किया था? दिल्ली, हिसार, सरहिंद, मेवात या इन सभी में। और ये था ऑप्शन डी हमारा, दिल्ली, हिसार, सरहिंद और मेवात में। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, अकबर के संरक्षक बैरम खां ने उसका राज्याभिषेक निम्न स्थान पर किया था, कलानौर पंजाब, कलानौर हरियाणा, महम या सहारनपुर उत्तर प्रदेश में। तो अकबर के संरक्षक बैरम खां, इनका जो राज्याभिषेक जो हुआ था ये था करना कलानौर पंजाब में। नेक्स्ट है हेमू ने दिल्ली के राज सिंहासन पर कब अपना अधिकार किया था? 10 जुलाई, 14, 7 अक्टूबर, इनमें से कोई समय नहीं। तो हेमू ने दिल्ली के राज सिंहासन पर जो अपना अधिकार जो किया था ये 7 अक्टूबर 1556 को किया था। नेक्स्ट रहेगा हमारा भारत का जो अंतिम हिंदू विक्रमादित्य है ये शासक था हर्षवर्धन, हेमचंद्र, पृथ्वीराज चौहान या संग्राम सिंह का। तो ये हिंदू था, अंतिम हिंदू विक्रमादित्य शासक, और ये माना गया है हेमचंद्र, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है हेमू का संबंध हरियाणा के ये क्षेत्र से था, तो ये कौन सा क्षेत्र है? रेवाड़ी, कैथल, सोनीपत या भिवानी। और यहाँ पर जो ये क्षेत्र माना गया है ये रहेगा आपका रेवाड़ी। नेक्स्ट है पानीपत का जो दूसरा युद्ध था ये लड़ा गया था 21 जनवरी, 20 सितंबर, 5 नवंबर या 14 जनवरी को। आप जो एग्जाम में सिर्फ इतना याद रखते हो कि पहली लड़ाई 26 में हुई थी, उसके बाद 56 में, 61 में, तो इसके साथ साथ ये जो सन जो होते हैं ये भी आपने जरूर याद रखना है, कई बार एग्जाम में यही पूरी डेट आ जाती है। तो यहाँ पर जो ये पूरी डेट जो मानी गई है रहेगा ऑप्शन सी, 5 नवंबर थी ये, और 1556 में जब दूसरी लड़ाई ये हुई थी। अगला क्वेश्चन है अकबर के प्रशासन की हरियाणा संबंधी मुख्य इकाई थी सूबा, सरकार, परगना या ये सभी। तो अकबर के प्रशासन की हरियाणा संबंधी मुख्य इकाई और ये सभी मानी गई हैं, सूबा, परगना और सरकार।
नेक्स्ट जो हमारे यहाँ पर क्वेश्चन है मध्यकालीन युग में हरियाणा के किस स्थान पर मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के मध्य ग्यारह सौ इक्यानवे में पहला युद्ध हुआ था और उसके बाद ग्यारह सौ बानवे में दूसरा। तो स्थान घरौंडा, तराइन, पानीपत या कुरुक्षेत्र। और ये जो यहाँ पर माना गया है तराइन, ऑप्शन बी, ये जिसे तरोड़ी भी कह सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हांसी का जो असीगढ़ किला ये कब बना था, जो पृथ्वीराज चौहान के द्वारा बनाया गया था? पंद्रहवीं शताब्दी, बारहवीं, तेरहवीं या अठारहवीं शताब्दी में, ये तीसरी है यहाँ पर। तो ये जो यहाँ पर माना गया है बारहवीं शताब्दी में, ऑप्शन हमारा बी। अगला क्वेश्चन है पानीपत का दूसरे युद्ध में यहाँ पर जीत हुई थी तो किन की थी? हेमू, मुगल, बाबर या मराठा की। और जैसा कि आपको पता है छप्पन में एग्जाम, छप्पन में जो है यहाँ पर ये युद्ध था, तो द्वितीय जो युद्ध जो था इसमें जीत हुई थी मुगलों की। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, मोहन सिंह मंडार की रियासत ये किस स्थान पर थी? कैथल, जींद, तोरू या महेंद्रगढ़ में? और ये मानी गई है कैथल में, ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है हेमू के नाम से यहाँ पर ये राजा प्रसिद्ध हुए हैं। सम्राट हेमचंद्र विक्रमादित्य, मोहम्मद गोरी या हर्षवर्धन या फिर अकबर। तो हेमू या फिर हेमचंद्र हिंदू जो है यहाँ पर ये अंतिम हिंदू थे और ये माने गए हैं यहाँ पर सम्राट हेमचंद्र विक्रमादित्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मोहन सिंह मंडार ने किस मुगल शासक के विरुद्ध विद्रोह किया था? अकबर, औरंगजेब, शाहजहां या बाबर के? तो ये जो किया गया था ये था बाबर के, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है हरियाणा में तोमर राजा के द्वारा निम्नलिखित में से क्या बनवाया गया था? सूरजकुंड, सोनाकुंड, शाहजहां की बावड़ी या इनमें से कोई सभी नहीं। तो हरियाणा में तोमर राजा के द्वारा बनवाया गया था और ये था सूरजकुंड। नेक्स्ट है हेमचंद्र विक्रमादित्य हेमू का संबंध ये शहर से है, एक शहर है, ये कौन सा है? और ये जो शहर है ये रहेगा रेवाड़ी। नेक्स्ट है कोस मीनारों का निर्माण ये किसने कराया था? जब आप जैसे यहाँ पर करनाल दिल्ली जो हाईवे जो है इस पर जाते हैं तो आपको ऊंची ऊंची सी जो है रास्ते के बीच में कुछ इस तरीके की जो है चबूतरे से खड़े हुए दिखाई देंगे, जिस तरह ईंट का भट्टा होता है। तो यही जो है यहाँ पर कोस मीनारें हैं। कोस मीनारों का जो निर्माण है ये कराया गया था शेरशाह सूरी, शाहजहां, अकबर या पृथ्वीराज चौहान के द्वारा, और ये कराया गया था शेरशाह सूरी के द्वारा।
जिससे पता लगता था कि इतने जो है कोस चल गए हैं या फिर वहाँ पर जो आपने जो घोड़े जो होते थे उनको बदला जाता था। नेक्स्ट है ठाकुर फेरू मध्यकालीन हरियाणा का सबसे प्रभावशाली विद्वान था जिसने बहुमूल्य सात ग्रंथों की रचना की थी। तो वह हरियाणा के किस क्षेत्र से संबंध रखता था? कनीना, दौलतपुर, तावड़ी या बांस से। और इनका जो यहाँ पर संबंध क्षेत्र जो माना गया है ये कनीना से है, कनीना चरखी दादरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फिरोज शाह तुगलक ने कौन से शहर की स्थापना की थी? तो फिरोज शाह तुगलक ने शहर बसाया था कैथल, हिसार, फरीदाबाद या सिरसा। और बहुत बार एग्जाम में पहले भी आ चुका है। तो ये बसाया गया था आपका ऑप्शन बी हिसार। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है, रेवाड़ी के इतिहास से संबंधित उर्दू भाषा में लिखा गया ग्रंथ आभीर कुल दीपिका के जो लेखक है ये इनमें से कौन है? राव तुलाराम, हेमू, मान सिंह या इनमें से कोई से भी नहीं। और ये जो यहाँ पर माने गए हैं इसमें रहेगा ऑप्शन सी हमारा मान सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, सूरजकुंड का निर्माण ये कराया गया था सूरजपाल, हर्षवर्धन, हेमचंद्र या महिपाल के द्वारा। तो सूरजकुंड का जो यहाँ पर निर्माण जो है ये माना गया है ऑप्शन ए में, सूरजपाल के द्वारा। नेक्स्ट है मराठों तथा अहमद शाह अब्दाली के बीच हरियाणा में कौन सा युद्ध हुआ था? मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच पानीपत का दूसरा, तीसरा, पहला या इनमें से कोई सा भी नहीं। तो इनके बीच जो युद्ध हुआ था ये था पानीपत का तीसरा और सत्रह सौ इकसठ में जो ये हुआ था। नेक्स्ट रहेगा, महमूद गजनवी ने किस राजा को हराकर पेशावर तक के क्षेत्र पर अपना अधिकार कर लिया था? तेजपाल, जयपाल, अनंगपाल या इन सभी। तो महमूद गजनवी ने किस राजा को हराकर, तो ये जो यहाँ पर राजा है इनका नाम था जयपाल। नेक्स्ट है हरियाणा पर महमूद ने पहला आक्रमण किया था एक हज़ार छः, सात, आठ या नौ में। तो हरियाणा पर महमूद गजनवी जो थे इन्होंने आक्रमण किया था और ये किया गया था एक हज़ार नौ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा के किस शहर पर महमूद ने अपना प्रथम आक्रमण किया था? तो एक हज़ार नौ में तो किया था। अब ये स्थान कौन सा है? अंबाला, कैथल, थानेसर या हिसार। और यहाँ पर जो स्थान है ये थानेसर है। नेक्स्ट है एक हज़ार चौदह में महमूद ने हरियाणा के किस शहर पर आक्रमण किया था? थानेसर, कुरुक्षेत्र, पानीपत या अंबाला। और ये जो स्थान है थानेसर, आपने ये भी डेट भी याद रखनी है। तो पहला तो ये किया गया था थानेसर पर और एक हज़ार चौदह में।
नेक्स्ट है महमूद ने चक्र स्वामी के ऐतिहासिक प्रतिमा को निम्न आक्रमण में नष्ट किया था। ऐतिहासिक प्रतिमा एक हज़ार नौ, चौदह, सत्रह में, या इनमें से कोई सभी नहीं। और यहाँ पर जो मानी गई है ये एक हज़ार चौदह है। नेक्स्ट हमारा जो यहाँ पर क्वेश्चन है एक हज़ार सैंतीस ईस्वी में महमूद गजनवी के पोते मासूद ने हरियाणा के किस स्थान पर आक्रमण किया था? हांसी, सिरसा, रोहतक या पंचकुला। और ये जो शहर है इसका नाम है हांसी, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है तराइन का प्रथम युद्ध का नायक इनमें से कौन है? पृथ्वीराज चौहान, सूरवीर गोविंद राय, मोहम्मद गौरी या फिर जयचंद राठौड़। तो प्रथम युद्ध का जो यहाँ पर नायक और यह माना गया है सूरवीर गोविंद राय को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पानीपत की पहली लड़ाई, पहले भी एग्जाम में आ चुका है। तो पहले लड़ाई जो है यहाँ पर ये 26 में हुई थी, उसके बाद छप्पन में। नेक्स्ट है पानीपत की तीसरी लड़ाई से संबंधित स्थल खड़गपुर, कालम्ब, नमूना या ज्योतिसर। और यह कालम्ब जो पानीपत में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बारहवीं शताब्दी में इनमें से किसने तरावड़ी और हांसी में किले की स्थापना की थी? तो बारहवीं शताब्दी में किसने तरावड़ी और हांसी में किले की स्थापना की थी? अकबर, पृथ्वीराज चौहान, मोहम्मद गोरी, इनमें से कोई सभी नहीं। और यहाँ पर माना गया है ऑप्शन बी पृथ्वीराज चौहान। नेक्स्ट है मुगल कालीन भटिया किला हरियाणा में कहाँ पर है? होडल, फरीदाबाद, बल्लभगढ़ या पलवल में। तो मुगल कालीन ये भटिया किला और हरियाणा में जो माना गया है ये बल्लभगढ़ में है, ऑप्शन सी बल्लभगढ़ या फिर बलरामगढ़ आप कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अंबाला मंडल की डिविजनल पॉलिटिकल कॉन्फ्रेंस जिसमें महात्मा गांधी अली भाइयों के साथ आए थे, तो भिवानी में ये कब हुई थी? जून, अक्टूबर, अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस या मार्च में। और ये जो हुई थी ए, ए, हुई थी अक्टूबर 1920 को। नेक्स्ट है तेईस सितंबर अठारह सौ तिरसठ को राव तुलाराम की मृत्यु हुई थी, तो ये कहाँ पर थी? रेवाड़ी, काबुल, पाकिस्तान या महेंद्रगढ़ में। और ये है ऑप्शन बी हमारा काबुल। नेक्स्ट हमारे यहाँ पर क्वेश्चन रहेगा यमुनानगर के समीप में स्थित जो बूढ़िया नामक स्थान है इस पर प्राचीन कस्बे का संबंध अकबर कालीन किस प्रसिद्ध व्यक्ति से माना गया है? तो बूढ़िया जो है, बूढ़िया के यहाँ पर रहने वाले थे ये टोडरमल, मानसिंह, तानसेन या बीरबल। और ये थे बीरबल।
नेक्स्ट है तरावड़ी अर्थात तराइन, इसमें लड़े गए प्रथम युद्ध में किन की विजय हुई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक, पृथ्वीराज चौहान, हेमचंद्र बलबन और प्रथम युद्ध और ऑप्शन बी। आपको जो है इसी वीडियो में बहुत से ऐसे क्वेश्चन हैं जो इसी वीडियो में ही आपको याद हो जाएंगे, तो इसी बात पर आप जो है लाइक कर सकते हैं। नेक्स्ट है करनाल का युद्ध कौन सी ईस्वी में हुआ था? सत्रह सौ नवासी, छप्पन, उनतालीस या सत्रह सौ तेईस में। तो करनाल का युद्ध और ये जो यहाँ पर माना गया है सत्रह सौ उनतालीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा पंद्रह सौ तैंतालीस ईस्वी में वीरभा ने सतनामी संप्रदाय की स्थापना ये कहाँ पर की थी? बादशाहपुर, मेवात, नारनौल या रेवाड़ी में। तो पंद्रह सौ तैंतालीस ईस्वी में, और यह है ऑप्शन सी नारनौल में। अगला क्वेश्चन आएगा बल्लभगढ़ की जो जाट रियासत है इसका संस्थापक इनमें से कौन था? हेम सिंह, मेघ सिंह, गोपाल सिंह या महिपाल। तो बल्लभगढ़ की जाट रियासत का संस्थापक और यहाँ पर माना गया है गोपाल सिंह को। नेक्स्ट जो हमारे यहाँ पर क्वेश्चन है अनंगपाल की राजधानी दिल्ली, हांसी, थानेसर या शोध। तो अनंगपाल की जो यहाँ पर राजधानी है ये दिल्ली है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है रेवाड़ी की स्थापना ये किस राजा ने की थी? तुगलक, बलराम, राजा रेवत या इनमें से कोई सब नहीं। तो रेवाड़ी जो है इसकी स्थापना यहाँ पर मानी गई है राजा रेवत के द्वारा। इस तरीके से आप याद रख सकते हैं रेवत, रेवाड़ी। नेक्स्ट है इंतुम अंतिम भारतीय हिंदू राजा ये कौन था जो दिल्ली की गद्दी पर बैठा था? तो हेमू, पृथ्वीराज चौहान, विक्रमादित्य, आदिल शाह सूरी और ये थे हेमू या फिर हेमचंद्र। नेक्स्ट है बारह सौ छह से अठारह सौ दो तक हरियाणा पर यह किसका शासन रहा है? सुल्तान, मुगल, मराठे या इन सभी का। तो बारह सौ छह से अठारह सौ दो तक और ये जो शासन है इन सभी का माना गया है, सुल्तान, मराठ और मुगलों का। नेक्स्ट है सूरजकुंड का निर्माण कराया गया था अनंगपाल द्वितीय, हेमचंद्र, महिपाल या हर्षवर्धन के द्वारा और ये रहेगा अनंगपाल द्वितीय, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है सम्राट तैमूर इन्होंने हरियाणा के किन शहरों पर आक्रमण किया था? तो ये शहर बताने हैं, हिसार, सिरसा, फतेहाबाद या ये सभी, और यहाँ पर माना गया है ये इन सभी को, हिसार, फतेहाबाद और सिरसा। नेक्स्ट हमारे यहाँ पर क्वेश्चन है हरियाणा के कौन से दो शहर फिरोज शाह तुगलक के द्वारा स्थापित कराए गए थे? हिसार, बल्लभगढ़, फरीदाबाद, कैथल और हिसार। तो फिरोज शाह तुगलक के द्वारा स्थापित किए गए थे और यह हिसार और फतेहाबाद।
नेक्स्ट रहेगा पानीपत की तीसरी लड़ाई किन के बीच में हुई थी? और ये है अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच। नेक्स्ट रहेगा पानीपत का प्रथम युद्ध जिसमें बाबर ने किस युद्ध का युद्ध पद्धति का प्रयोग किया था? गार्दी कूटनीति, तुलुग, तुलुगमा या इनमें से कोई भी नहीं। तो पहले युद्ध में बाबर ने यहाँ पर एक चाल चली थी, युद्ध पद्धति का प्रयोग किया गया था और ये थी तुलुगमा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा पानीपत के किस युद्ध के फलस्वरूप सिख शक्ति का उदय हुआ था? तृतीय, द्वितीय या प्रथम? और ये था तृतीय। नेक्स्ट रहेगा पानीपत के द्वितीय युद्ध से पहले हेमू ने कितनी लड़ाइयाँ लड़ी थी? सात, नौ, बाईस या ग्यारह? हेमू ने जो यहाँ पर लड़ाइयाँ जो लड़ी थी ये थी बाईस। नेक्स्ट है सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में तिलपत के किस जाट नेता ने जाट विद्रोह की शुरुआत मुगलों के विद्रोह विरुद्ध की जो की थी? तो मुगलों के विरुद्ध की गई थी सूरजमल, गोकुल, राजाराम या चूड़ामन के द्वारा। और यहाँ पर एक ऑप्शन बी गोकुल। नेक्स्ट आएगा निम्न में से जाटों के जो मुख्य नेता ये इनमें से कौन थे? गोकुल, चूड़ामन, बदन सिंह या ये सभी। तो जाटों का जो यहाँ पर मुख्य नेता माना गया है इन सभी को माना गया है, गोकुल, बदन सिंह और ये चूड़ामन को। नेक्स्ट है सतनामी विद्रोह की शुरुआत हुई थी सोलह सौ बहत्तर में, तो हरियाणा के किस स्थान पर यह हुई थी? सतनामी विद्रोह डेट आपने याद रखनी है सोलह सौ बहत्तर। और हरियाणा के किस स्थान से ये शुरुआत हुई थी? थानेसर, जींद, कर, नारनौल या रोहतक से? और ये थी नारनौल से। नेक्स्ट आएगा सतनामी धार्मिक संप्रदाय की स्थापना पंद्रह सौ तैंतालीस ईस्वी में किसके द्वारा की गई थी? तो वीरभान, गोकुल और भी दोनों या इनमें से कोई से भी नहीं। और ये मानी गई है यहाँ पर ऑप्शन ए वीरभान के द्वारा। नेक्स्ट आएगा सतनामी ने हरियाणा में किस क्षेत्र में अपनी स्वतंत्र सत्ता स्थापित कर ली थी और मुगल सत्ता को उखाड़ फेंका था? नारनौल, नूंह, थानेसर या इन सभी। और यहाँ पर माना गया है नारनौल को। नेक्स्ट आएगा रेवाड़ी में स्वतंत्र राज्य की स्थापना इनमें से किसने की थी? राव नंदराम, बालकिशन, गुजरमल या भवानी सिंह ने। तो रेवाड़ी में स्वतंत्र राज्य की स्थापना और यहाँ पर जो मानी गई है ये रहेगा ऑप्शन ए राव नंदराम ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बल्लभगढ़ जाट राज्य का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था इनमें? गोपाल सिंह, चरणदास, बालू जाट या इनमें से कोई भी नहीं। तो बल्लभगढ़ जाट राज्य का सबसे शक्तिशाली शासक और यहाँ पर माना गया है ये बल्लू जाट को। नेक्स्ट है बंदा बहादुर ने 1709 ईस्वी में अपने सैनिक अभियानों की शुरुआत हरियाणा के किस स्थान से की थी? सिरसा, रोहतक, पंचकुला या करनाल से। तो बंदा बहादुर ने 1709 में, और ये जो यहाँ पर शुरुआत मानी गई है करनाल से मानी गई है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रेवाड़ी राज्य पर अंग्रेजों ने कब अधिकार किया था? 1703, 1800, 1900 या 1708 में। तो रेवाड़ी राज्य पर जो अंग्रेजों का जो अधिकार हुआ था ये माना गया 1803 में। नेक्स्ट है, जाटों ने सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में किस मुगल की कब्र खोदकर उसकी अस्थियों को जला दिया था? तो जाटों ने सोलह सौ अट्ठासी में, तो ये मुगल थे बाबर, अकबर, औरंगजेब या अहमद शाह अब्दाली, और ये माना गया है अकबर की। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, चरणदास हरियाणा के निम्न में से किस राज्य के शासक थे? बल्लभगढ़, रेवाड़ी, फर्रुखनगर या इनमें से कोई सब नहीं। तो चरणदास जो है इनका जो यहाँ पर संबंध जो है ये माना गया है बल्लभगढ़ राज्य से। अगला क्वेश्चन है, अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में हरियाणा का अधिकतर क्षेत्र ये किसके अधीन था? मुगलों, मराठों, सिखों या अंग्रेजों के? तो अठारहवीं शताब्दी में, अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में, और ये था सिखों के। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बल्लभगढ़ राज्य का संस्थापक इनमें से कौन था? चरणदास, गोपाल सिंह, बल्लभगढ़ बल्लभ सिंह या इनमें से कोई भी नहीं। तो बल्लभगढ़ राज्य का संस्थापक और ये माना गया है यहाँ पर गोपाल सिंह को। नेक्स्ट है, सल्तनत काल में हरियाणा की सबसे छोटी जो इकता थी ये कौन सी थी? पलवल, हांसी, भिवानी या मेवात। तो सल्तनत काल में हरियाणा की सबसे छोटी जो इकता ये थी पलवल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बलबन शासक बनने से पहले हरियाणा को निम्न स्थान का मुक्ति रह चुका था। तो बलबन शासक बनने से पहले तो ये मुक्ति रह चुका था रेवाड़ी, हांसी, इन दोनों का, ये इनमें से किसी का भी नहीं, और ये माना गया है ऑप्शन सी रेवाड़ी और हांसी का। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के यहाँ पर haryana gk से संबंधित, मध्यकालीन हरियाणा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके आगे आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। और दोस्तों अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और हमारे साथ अंत बनाने के लिए धन्यवाद।